मेरे प्यारे बिध्यातियों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आफ़ताब इस्टिडी क्लासेस में आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 10 के मैरत के वाले में ठीक है और जिसमें हम लोग पढ़ेंगे त्रिकोड मित को पढ़ेंगे और जिसमें देखीगा हमारे सवाल है जो आपके सामने लिखे हुई है कि सिद्ध कीजिए 1 प्लस कॉस थीटा अपान साइन थीटा प्लस साइन थीटा अपान बन प्लस कॉस थीटा यह equal to 2 cos theta हमें एक यह सिद्गरना है और second question है हमारा cos theta minus cos theta का whole square equal to 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta ठीक है तो हम लोगों को यहाँ पर यह दो question solve करने है ठीक है यह questions जो है आपके लिए बहुत धेरा important है तो हम लोग यहाँ पर इसको सुरू करते हैं देखेंगा आपके सामने यहाँ पर यह question लिखा हुआ है देखें सिद्गरने के लिए क्या होता है दो पच्छ होते हैं एक होता है left hand side एक होता है right hand side LHS एक RHS तो यह वाला जो part है आपका इस side वाला part यह आपका हो जाएगा LHS सिद्गरने के लिए condition क्या होती है कि अगर हम लोग LHS को लगाएं फिर भी आपका सिद्ग हो जाएगा ठीक है तो हम लोग यहाँ पर इसको सिद्ग करेंगे देखेंगा किस प्रकाज सिद्ग करेंगे समझेगा सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर लिखेंगे कि LHS क्या लिखेंगे LHS left hand side लिखेंगे one plus cos theta इसको solve करना है इसको solve करें तो यह 2 cos theta आजाए तो समझ लिजेगा कि आपका सवाल solve हो गया ठीक है अब देखो समझो आप लोग समझने वाले बात यहाँ पर यह है लिखा हुआ है कि one plus cos theta upon sin theta plus sin theta upon one plus cos theta सबसे पहले इसका लासा लेंगे हम लोग क्या करेंगे इसका लासा लेंगे लेंगे इसका हर sin theta इसका है one plus cos theta कुछ common नहीं मिला जब कुछ common ना मिले है तो दोनों को multiply में लिख लेते हैं लिखेंगे sin theta into one plus cos theta ठीक है फिर हमें क्या करना है जब यह दोनों same ना हो तो हमें cross multiplication करना है मतलब 36 गुणा करना है आपस में बस इतना का मोल करना है तो देखो लिखा हुआ है कि one plus cos theta लिखा हुआ है लेडी इसमें क्या करेंगे तीरची गुणा करेंगे कि इसकी one plus cos theta की के लिए यह बीच में plus लगा हुआ है तो एक का पहले multiply करेंगे एक में तो एक का एक में करेंगे तो एक एकन एक हो जाएगा plus फिर हम एक का करेंगे cos theta में तो जाएगा सिर्फ आपका एक का cos theta में हो जाएगा यह plus लगा हुआ है यहाँ पर तो प्रस लिख लिख लेंगे इस जाएगा आपका साइन एक जो लिखा हुआ है już तो देखिए यह वाला जो है आप कि साइन का गड़ा करेंगे साइन इसकार हो जाएगा और यह 1 प्लस कॉस्टटा की जो मृटिप्लाइ की तो आया है 1 प्लस कॉस्ट टीटा पलस कॉस्ट टीटा कैसे आया समझो आप फुटा साफ जब हम लोग 1 की मिल्टीप्लाइ करेंगे 1 कमें नहीं बदाहिएं शुक्रण आपका लिखा हुआ है voiture स्कॉआ तहँ है आपको पता होना चाइए कि कॉस्ट स्कॉई थीटा कि वह सम्झो थोड़ा सा यहाँ पर लिखा वैंगे इसकी यह नो क्या है पर क्या करेंगे टिक तो यहां पर क्या लेंगे देखिए समझेए हमने यहां पर इसके लिए लिए अपान देखिएगा लिखा हुआ है कि साइन ठीटा इंटू वन प्लस कॉश्ट टीटा कि इतना यह सॉल्व हो गया तो बदाबर लिखें कि हम लोग इतनी रा समझे होंगे आप लोग यहां पर यहां पर लिखा हुआ एक यहां पर भी एक तो एक कितना हो जाएगा आपका यह जाएगा दो तो जाएगा दो प्लस दो कॉश्ट अपोन देखेंगे यह पर लिखा हुआ है इनट्यम यह एक कि उस्थ घृटा आप बंझन होदब कि एंट में लिखा यह हुआं पर वह पर हम लोग यहां से नो कॉमन दैंगे तो क्या मुदिया का एक ओकन दू प्लस आपको कॉश्ट Richtung कॉमरविप्त से देखा हुआ गा और जसको लिख सकते हैं मिलावार 2 x को सेकवे सकते हैं च eldff सिद्ध हो गया तो आपको यह बात समझ में आगे होगे कि जब आपको दिया जाए 1 plus cos theta upon sin theta plus sin theta upon 1 plus cos theta equal to 2 cos theta तो इसको हम इस बकार से सिद्ध कर सकते हैं ठीक है तो हम लोग अगला question देख लेते हैं और अगला question है वो आपके सामने यहाँ पर आ चुका है देखेगा लिखा हुआ है कि cos theta minus cos theta whole square equal to 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta इसको सिद्ध करना है इसको भी सिद्ध करेंगे रहों लिखेंगे कि LHS left hand side क्का आपका cos theta minus cot theta square equal to cos theta क्या होता है cos theta के लिए कि फार्मला एक तरफ लिखेंगे लोग फार्मला लिखने चलिए एक तरफ आप लोग याद कर लिए गया फॉर्मुला जूराद किजेगा तो पिखता है तो हमें यहां पर यूज करना है उसको मिलें लिख दिया यह अभी फिलाल में इसको में वह weं को करते हैं पहले हम questions को तो यह Qp3 अपका हो जाएगा one upon sin theta मायनस Qp3 में हो जाएगा आपका को सक 3 अपार साइन ठीट इसका इसका इसवार लगा देंगे आगए देखवा आप लोग इसका दोनों का हर समान है ठीक है तो लिएった करические साइना है तो उप़र का से उश्य भाइब लिखेंगे लिखेंगे वन मैनेस कोशनuten निगे लेगे अगे दिखेंगे वन माइनिस कॉश्य का कोशन प्रिकशन आधो इसको हम देखें जैसे समझे थोड़ा सा जैसे यहाँ बें समझेगा हम भी तो समझेगे आपको ठीक है समी ऐसे लिखा वा है एक स्क्राइट लिखा हुआ होता है कि X का मिलड़िपलई लिए आप लोग कि one minus cos theta का square था तो मैंने इसको दो भागों में लिख दिया और लिए स्क्राइब यह समझ मिंढ़ होगी आप अब लोगो थोड़ा सा इसके आगे वह समझञू आप लोगोस इसके आगे यहाँ से इसके यहाँ हो इसके यहां समुझ दो थोड़ा सा तो यहीं वन प्लस- मानिस-tetaf one-mineus-igent तुम लिख देंगे one-mines-kit-1-2-1-mineus-kos theta का देंगे, sin square theta बदाब formula हमारा क्या होता है, 1 minus cos square theta यह formula होता है, अगर आपको formula नहीं आ दें, तो जरूर याद कर लिजएगा, ठीक है, तो sin square theta equal to होता है, 1 minus cos square theta, अब देखिए, 1 पर हम square लगा सकते हैं, तो 1 का square करेंगे, 1 ही रहेगा, तो a square minus v square का formula हो जाएगा आपका यहाँ पर, क्या होता है, a plus b, a minus b, तो इसको लिख सकते हैं, बदाबर, 1 plus cos theta, into 1 minus cos theta, यह किसके बदाबर है, यह value बदाबर किसके, यह value बदाबर है आपका sin square theta के बदाबर, तो यहाँ पर sin square theta के लिए पर हम लोग लिख सकते हैं, कि 1 plus cos theta, और into में 1 minus cos theta, तो आपका इसे सही समाप्त हो जाएगा, तो आपका आजाएगा यहाँ पर, कि 1 minus cos theta, और upon में आजाएगा आपका 1 plus cos theta, तो आपको इसको सुमने 100 विक्रा तो इतना आ गया, तो इसलग किसके बदाबर आ गया, यह आपका आगया, आपका आपका यह प्रूब दो जाएगा, तो आप लोगों को यह बात समझ में आ गई होगी ठीक है, तो यह class 10 के लिए बहुत important questions थे, जो कि मैंने आपको बताया भी है, class 10 के लिए ठीक है, और देखेगा, आपका patent paper का जो है, वो थोड़ा सा change हो गया है, वो भी समझ देजेगा थोड़ा सा आप लोग यहां पर, देखेगे, आपका जो paper का patent है, वो क्या रहा है, अब वो समझेगा, पेपर आपका होता था, 70 marks का, 70 number का होता था, और जिसमें से आपके 6 विकल पाते थे, देखेगे, जिसे, आपका एक paper 100 number का, समझे से, जिसमें से 70 number का आपका exam होता था, और 30 number का आपका practical, school से, यह number school से मिलते थे, हमें UP board से बात करेगा, आपके 6 विकल पाते थे, वहांकि आपके 6 नमर के आते थे, उसको आपको solve करना होता था, अब इन्होंने क्या कर दिया, अब थोड़ा सा यह pattern change कर दिया है, यहाँ पर थोड़ा सा कि इसको यह नहीं किया, अब यहाँ पर जो 70 number का आता है, उसमें से आपके 20 जो है, 20 विकल पाते हैं, 20 विकल पाते हैं, ठीक है, टोटल विकल विकल आएंगे, इसके लिए आपको एक OMR seat दी जाएगी, OMR seat दी जाएगी, उसको आपको solve करना होगा, और 50 number के आपके जो है questions आएंगे, ठीक है, तो आप लोगों को बता देंगे, कि क्रिस प्रकार साइब का पेपर का पेटन आता है, और आपको हम पूरा एक पेपर भी दिखा देंगे, ठीक है, तो अगर आप लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं, चैनल को subscribe नहीं किये हैं, तो चैनल को subscribe कर देजिएगा, वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को एक बाद लाइक कर दिजिएगा, और दोस्तों के पास इस वीडियो को share भी कर दिजिएगा, मिलेंगे आपको next वीडियो में,